नमस्कार आज में आपको बताऊंगे जैसे आपका बलाउज का कंथा गिरता है या आपका गला बढ़ा है तो आप उसको कैसे सई करेंगे तो सबसे पहले हम इसका जो गला है उसको नाप लेंगे अब देखिए यहां से हम इसको रापेंगे गले को अब इसका गला साथ इंच है तो हम इस पे थोड़ा सा आदा इंच दबा देंगे यहां से हम सिलाई को खोल लेंगे और यहां पे हमें आदा इंची दबाना है अब देखिए हमने आरा ही दबाया है और वड़ी से में शिलाई को हमें उतारना थोड़ा सा कम करते हुए हमने शिलाई को खोल के दबा दिया अब इसको इस तरी किसी तुरपाई कर दें कि अब दूसरी साइड भी हम इसी तरीके से सिलाई को खोलेंगे और यह कपड़ा है वह हमारा आगे की साइड रहेगा इसको खुलाई रखेंगे अब हमने शिलाई देखिए बड़े सेट में लगाया है यहां से आजाएंच दबाने के बाद इसको कम करते हुए इसमें ही जोड़ना है अब यहां पर देखिए बुलकुल भी जो उठा उठा सा होता बहुत चीज नहीं आई है क्योंकि इसको हमने कम कम करके दबाया अब इसको अंदर के शाट दबाएंगे अब देखिए यहां पर यह कंधा गुरुकुल भी हमारा उठा नहीं है एक्दम चाहिए सेप में सिलाई आई है और थोड़ा सा आगा इंच हम यहां पर भी सिलाई लगा लेंगे फिटिंग में यहां से थोड़ा सा करें यहां पर सब्सक्राइब करें चप्राइब हरुद यहां पर भी सिलाई खेंगे आदा इंची लगाना है हमें सिलाई ज्यादा लगाना अगर ज्यादा है आपका यहाँ पर ढीला तो आप ज्यादा भी लगा सकते हैं अगर हमारे कंदे गर तो हम इसी तरीके से ब्लाउज को सई कर सकते हैं अगर आपका ब्लाउज नीचा है रंबाई में तो आप उसको जैसे कुछ लोग पूछ रहे हैं कि हमारा ब्लाउज नीचा है उसे हम कैसे सई करें तो यहां से आपको सिलाई निकालने है पहले आपको यहां से सिलाई निकालने के बाद यहां पे आप जितना उंचा करना चाहें उतना आप यहां पे सिलाई को दबा ले आगे और पीछे की साइड भी आपको इसी तरीके से दबाना है सिलाई लगा की फिर आपको यह फिट जमने डिलें कुंट होने हैं कि अलैके फिसे करों हें तो मैं उलोगों के हैं जैसे किसी ने पूछा है कि दम यृख करें अगर हमाड़ है कि प्रॉबलम तो सबस्ट करें। तो हुआ हमारे Knudya का पी अगा ही करें। तो आप ज़्यादा भी दवा सकते हैं तो यह हमारा ब्लाउज एकदम फेटा रहीगा अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगिए तो प्लीज हमारी इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा सेथ करें अगर आपको कुछ पूछना है तो प्लीज आप हमें नीचे कमेंट जरूर करें जिससे आपकी मन पसंद की हम वीडियो बनाएं अगर आपने हमारी चैनल को सस्क्राब नहीं किया है तो प्लीज हमारी चैनल को सस्क्राब करें धन्यवाद